नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं टोनी मिनाटी चैनल आज हम जिस स्मार्टफोन के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है गूगल का पिक्सल 4 जी हा दोस्तो आप जानते हैं गूगल कुछी समय पहले स्मार्टफोन इंडस्ट्री में आया है जैसे गूगल पिक्सल 2, अब आया है गूगल पिक्सल 4 तो दोस्तो ये स्मार्टफोन जो है अभी बस इसके रियूमर्ज जो आए है बाकी स्मार्टफोन की जो पूरी पकी स्पैसिफिकेशन है वो सामने नहीं आई है बाकी जितनी स्पैसिफिकेशन सामने आई है मैं आपको उसकी जानकारी दे दे तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो बात करें अगर इसकी डिस्प्ले से तो इसमें आपको 6.5 इंच की एक Full HD OLED डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी जो की एक बहुती अच्छी बात है जो की OLED डिस्प्ले की जो क्वेलटी है वह बहुती जादा बैस्ट होती है और दोस्तो बसके अगर रेर कैमरे की बात करें तो इसमें 13 प्लस 5 मेगापिक्सल का रेर कैमरा देखने को आपको मिल जाएगा तो उसको Google के जो phones के camera होते है उनकी quality बहुती ज़्यादा best होती है बट पता नहीं Google को दो camera देने की क्या ज़रूरत पड़ रही है और इसका जो front camera है वो है 8MP का और दोस्तो अगर इसके processor की बात करें तो ये शायद Snapdragon 855 पे launch हो सकता है या फिर अगर future में कोई new processor आता है तो उस processor पे भी ये launch हो सकता है और ये 6GB RAM और 128GB internal storage के साथ आपको देखने को मिल जाएगा और अलग से कोई भी dedicated memory slot आपको इसे smartphone में नहीं मिलेगा इसी के साथ आपको fast charging का support भी मिल जाएगा वो भी USB Type-C port jack के साथ तो दोस्तों आपको ये smartphone कैसा लगा आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा और ये वीडियो कैसी लगी वो भी comment करके जरूर बताईएगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा जब तक के लिए आपके लिए न्यू वीडियो लेके मैं बहुत जल्दी आऊँगा जब तक के लिए जेहिंद बंदे मातरम जब तक के लिए जाएगा